Hello guys, welcome to my channel autism and music. मैं हूं Komal Thakur, parenting and autistic child. और आज का वीडियो फिर से स्कूलिंग के ऊपर है गाइस। I am sure कि ये वीडियो देखने के बाद आप ज़रूर मोटिवेटेड फील करेंगे और आप समझ पाएंगे कि स्कूलिंग को किस तरह से हैंडल कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको साइड में ये स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा जो कि Instagram चैट का स्क्रीनशॉट है। तो ये जो मदर हैं इन्होंने कुछ दिन पहले ही मुझसे कांटेक्ट किया था कि हमें आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट हैं जिनको मैं स्कूल में सबमिट कर सकूं, लाइक एग्ज़ाम के रिगार्डिंग उन्होंने एक डॉक्यूमेंट सबमिट किया था जिसमें कि हमारे ऑटिस्टिक बच्चों को एक प्रॉम्प्टर की फैसिलिटीज़ दी जाती है एग्ज़ाम के टाइम पे। तो वो वाला डॉक्यूमेंट आपको मेरे कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएगा जिसको आप लोग प्रिंट करा सकते हो और स्कूल में सबमिट करा सकते हो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि एग्ज़ाम में आपके बच्चे को प्रॉब्लम आ रही है, जो कि मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है। हमारे बच्चों को ज़्यादातर वन टू वन इंटरेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, तो एग्ज़ाम में तो इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है कि ये दो तीन घंटे के लिए या इवन डेढ़ घंटे के लिए भी कंटिन्यूअसली कंसंट्रेशन और फोकस बना के रखें। इवन एकेडमिक में बच्चा अच्छा भी है तो भी उसको एग्ज़ाम में वन टू वन जो है वो इंटरेक्शन का ज़रूरत पड़ता है ताकि कोई प्रॉम्प्टर जो है वो बच्चे को गाइड कर सके और बार बार उसका जो बच्चा बच्चे का जो डिस्ट्रैक्शन होता है एक्चुअली बार बार बच्चे का जो कंसंट्रेशन है वो हिल जाता है, तो उसके लिए बच्चे को प्रॉम्प्टर चाहिए ही होता है, जैसा कि अर्नब को भी चाहिए होता है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट मेरे कम्युनिटी पोस्ट में हैं, तो ये मदर ने भी ये सारे डॉक्यूमेंट मेरे कम्युनिटी पोस्ट से इनको मिले थे, तो वो सब डॉक्यूमेंट इन्होंने स्कूल में सबमिट किए थे। आप देख सकते हो ये चैट को आप अगर आप पढ़ पढ़ोगे तो आपको लगेगा, पता चलेगा कि ये जो बच्चा है वो स्कूलिंग के लिए बहुत ही आ, मतलब उसका एकेडमिक बहुत अच्छा है, लेकिन बिहेवियरल इश्यूज़ की वजह से उसको प्रॉब्लम आ रही है। तो स्कूल ने उस चीज़ को देखा कि एकेडमिक अच्छा है, लेकिन आप देखोगे, आप खुद पढ़ लीजिए इसमें कितने ज़्यादा बिहेवियरल इश्यूज़ हैं अभी, जो कि बाद में थोड़ा सेटल होना स्टार्ट कर देते हैं, हो जाते हैं। लेकिन उसके बाद भी स्कूल सपोर्ट कर रहा है और उन्होंने उस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग उसकी मदर को अलाउ किया एग्ज़ाम में बैठने के लिए उसके साथ। जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं भी फ़र्स्ट क्लास तक अर्नब के साथ एग्ज़ाम में भी बैठती थी, because उस टाइम अर्नब मेरे अलावा किसी और के साथ एग्ज़ाम लिखता ही नहीं था। टीचर्स ने ट्राई किया था लेकिन नहीं लिखा था। लेकिन कोविड के बाद मुझे भी खुद टेंशन हुआ कि अब अर्नब जब थर्ड क्लास में है, थर्ड का जो फाइनल एग्ज़ाम था, तो अर्नब मुझे पता था कि वो अकेले नहीं लिखेगा, तो स्कूल में मैंने सेम डॉक्यूमेंट सबमिट किया था। और ये डॉक्यूमेंट मैंने गूगल से नहीं निकाला था गाइज़, ये हमारी ही कॉलोनी के एक स्कूल के टीचर्स ने टीचर ने हम लोगों को प्रोवाइड करवाया था, मेरी फ्रेंड को प्रोवाइड करवाया था, तो उसने मुझे भेजा था। फिर हम दोनों ने स्कूल में वो सबमिट किया था और मेरे स्कूल में आ, मुझे अलाउ मुझे तो अलाउ नहीं किया था मतलब तो, लेकिन एचएम ने बोला कि मैं एज ए प्रॉम्प्टर उसके साथ बैठूंगी। तो It's okay okay. और बहुत अच्छे तरीके से उस टाइम पे अर्नब ने एग्ज़ाम लिख दिया था। अभी भी स्कूल में उसको प्रॉम्प्टर मिलता है। तो कहने का मतलब ये है गाइस कि आपने बहुत बार ये चीज़ पढ़ी होगी कि ये स्कूल में ऐसा बिहेवियर हो रहा है। जैसे कि मैंने भी एक चैट बहुत पहले शेयर की थी आप लोगों के साथ, जहाँ पे स्कूल मदर को ब्लैकमेल कर रहा था। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, मुझे पता, काफ़ी ज़्यादा आर्गूमेंट होते हैं। लेकिन ऐसे स्कूल भी हैं और कुछ ऐसे स्कूल भी हैं जो आपको सपोर्ट करेंगे। और यहाँ पे दूसरा पॉइंट ये है गाइस कि मैंने पहले भी बोला है कि काफ़ी स्कूल में खुद एचएम प्रिंसिपल को ही नॉलेज नहीं होता है कि स्पेशल बच्चों के लिए क्या क्या फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। लाइक इनके लिए हाफ़ टाइम अलाउड होता है या इनके लिए प्रॉम्प्टर अलाउड होता है। तो इसके लिए बेटर है कि आप खुद वो चीज़ें स्कूल के सामने रखिए, अपने बच्चे का जो डायग्नोसिस है उसको सामने रखिए और ये जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको मेरे कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएँगे उनको प्रिंट करके आप स्कूल के सामने रखिए। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपकी प्रॉब्लम थोड़ा सॉल्व ज़रूर हो जाएगी। हालाँकि ऐसे स्कूल भी हैं जो बिल्कुल ही मना कर देते हैं, बिल्कुल भी मतलब फॉलो ही नहीं करना चाहते हैं, चाहे आप जितने भी डॉक्यूमेंट उनके सामने रख देंगे, ये चीज़ भी मुझे पता है। तो ऐसे केस में मैंने आपको बताया है आप क्या कर सकते हैं, आप हायर अथॉरिटी में जा सकते हैं, वो वीडियो आप चेक कर सकते हो कैसे डील कर सकते हैं हम लोग। और आपको नहीं करना है तो आप दूसरा स्कूल ट्राई कीजिए, मे बी वहाँ पर आप लोगों को सपोर्ट मिल जाए इस चीज़ का। तो चेंज जो है गाइस, ऐसा कभी नहीं होगा कि आप ये उम्मीद लगा के बैठो कि सोसाइटी हमारी हेल्प करेगी या कोई और हमारी हेल्प करेगा, या हम लोग हमेशा अपने हाल पे रोते रहें कि हमारे साथ इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो गई, ये हो गया, वो हो गया। तो ऐसा करने से कुछ नहीं होगा गाइस। अगर autism के बारे में कुछ अवेयरनेस फैलानी है या लोगों की सोच को चेंज करना है तो आप ही वो हो, आप पेरेंट्स ही हो, हम पेरेंट्स ही हैं जो इस चीज़ को आगे कर सकते हैं। अगर आप ही अपने बच्चों के राइट्स को क्लेम नहीं करोगे तो किसी और को क्या पड़ी है गाइस? ना तो सोसाइटी को पड़ी है, ना स्कूल को पड़ी है। तो ये आपका ही एक बोल सकते हैं कि ड्यूटी है, अपने बच्चे के जो राइट्स हैं उनको आप क्लेम करिए, स्कूल के सामने रखिए कि ये ये फैसिलिटीज़ हम लोगों को मिलनी चाहिए और वो हम लोगों को ये प्रोवाइड करवाएं। तो चेंज ज़रूर होता है। जैसे कि ये मदर का चैट आपने पढ़ा, यहाँ पे ये सक्सेसफुल हुई, स्कूल ने बिल्कुल बच्चे के अकॉर्डिंग मतलब एक हफ्ते में टेन टेन मार्क्स का एग्ज़ाम रखा, उन्होंने देखा कि बच्चा कंटिन्यूसली नहीं लिख पा रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। इवन अर्नब के स्कूल में भी ऐसा नहीं होता है, उसको एटी मार्क्स का एग्ज़ाम नॉर्मल बच्चों की तरह उसको भी देना पड़ता है। उसको कुछ भी, बहुत सारे पेरेंट्स मेरे से पूछते हैं कि क्या उसको एक मॉडिफाइड क्वेश्चन पेपर दिया जाता है, उसके अकॉर्डिंग ऐसा कुछ नहीं है गाइस। उसको जैसा नॉर्मल बच्चों के लिए है वैसा ही उसको दिया जाता है। तो वो जितना कर पाता है उतना करता है, बाकी छोड़ देता है, तो उसकी मर्जी पे डिपेंड करता है सब कुछ। तो ये चीज़ें हैं गाइस। तो चेंज जो है ना वो आता ही है। अगर आप चार कदम आगे जाते हैं तो सामने से भी उम्मीद होती है कि हम लोगों को सपोर्ट उस चीज़ का मिलेगा। और ये तो मतलब एक चैट है, मैंने रिसेंटली काफ़ी सारी मदर्स के कमेंट अपने चैनल पे ही पढ़े हैं, जहाँ पे वो लोग काफ़ी सारी mother as a shadow teacher भी स्कूल में बैठ रही हैं, काफ़ी सारे स्कूल जो हैं वो सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि चीज़ें चेंज नहीं हो रही हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप हार मान के मत बैठिए, अगर एक स्कूल में नहीं हो रहा है तो आप नेक्स्ट स्कूल में ट्राई कीजिए। और इवन ये मैंने पहले ही आपको बोला है कि जस्ट एक घंटे से आप स्टार्ट कीजिए। अगर बच्चा बहुत ही छोटा है, नर्सरी केजी में है, तो जस्ट एक घंटे से आप ट्राई कीजिए, बहुत ही कम टाइमिंग कीजिए और ये चीज़ स्टार्टिंग से ही कीजिए। हम लोग क्या करते हैं कि एडमिशन हम लोग ले लेते हैं, समटाइम्स तो हम लोग स्कूल में बताते ही नहीं हैं कि बच्चे को autism है, और अगर बताते भी हैं तो स्कूल को भी इतना पता नहीं होता है हमारे ऑटिस्टिक बच्चों के बिहेवियरल इश्यूज़ के बारे में, और स्टार्टिंग में ही हम लोग फुल टाइम बच्चे को दे देते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। ये स्कूल में जब अर्नव का एडमिशन हुआ तो हमने सामने से ही खुद बोल दिया था कि अर्नव का हम लोग हाफ टाइम रखेंगे। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छे से काम करती है गाइस। स्टार्टिंग में ही आप कम टाइमिंग रखिए। प्रॉब्लम ये होगी कि अगर स्टार्टिंग में आपने ज़्यादा टाइम रखा तो बच्चा इतनी देर डेफिनेटली उसको हैबिट ही नहीं है आपके अलावा किसी थर्ड प्लेस में बिना आपके सपोर्ट के रहने का, तो वो वैसे ही बहुत ज़्यादा बिहेवियरल इश्यूज जो है वो शो करेगा, तो प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ेगी। और साथ ही साथ स्कूल में ऐसा तो माहौल होता नहीं है कि बच्चों को खेलना है या फ्री है, उनको एक फिक्स एक पर्टिकुलर डिसिप्लिन में रहना होता है, जो कि हमारे बच्चे स्टार्टिंग में बिल्कुल भी नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि या तो आप एज ए शेडो बैठें या फिर टाइम बिल्कुल कम कर दीजिए, धीरे धीरे उस टाइमिंग को इंक्रीज़ कीजिए ताकि बच्चे के ऊपर ज़्यादा बर्डन प्रेशर ना आए और बच्चा जो है धीरे धीरे अपनी स्कूलिंग की जो जर्नी है उसके लिए वो ट्रेंड हो सके। सो आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर मोटिवेट करेगा और डेफिनेटली गाइस ये चीज़ की गारंटी मैं आप लोगों को देती हूँ कि अगर आप लोग आगे आएंगे तो एक ना एक दिन ये अवेयरनेस इस लेवल तक चली जाएगी कि autism और जो सोसाइटी है सोसाइटी है वो साथ साथ में चल सकेंगे। हमारे आगे आने वाले जो पेरेंट्स हैं, हालांकि मैं कभी नहीं बोलूँगी कि किसी भी बच्चे पेरेंट का बच्चा ऑटिस्टिक हो, लेकिन हम जानते हैं ये चीज़ें हमारे हाथ में नहीं हैं। autism का नंबर ऑलरेडी इंक्रीज़ हो रहा है, पहले से भी ज़्यादा केसेस आ रहे हैं, तो फ्यूचर में भी ऐसे केसेस आएंगे ही। तो जो स्ट्रगल हमारी जनरेशन के लिए है, हम पेरेंट कर रहे हैं, एटलीस्ट आगे के जो पेरेंट्स आएंगे उनके लिए स्ट्रगल कम हो जाए, वो इस सिचुएशन में ना आए जैसे अभी की हमारी सिचुएशन होती है कि डिप्रेशन में आके, घबराहट में आके हम लोग पूरी की पूरी लाइफ बर्बाद कर लेते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आप लोगों को नहीं करनी है। आप लोग चैलेंजेस को एक्सेप्ट कीजिए और उन्हें कहीं ना कहीं उनका सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश कीजिए, तो कहीं ना कहीं आपको सोल्यूशन भी ज़रूर मिलेगा गाइस।
सो I think ये वीडियो आपको मोटिवेट uh, करेगा and thank you for watching this video.